बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर प्रिंसिपल्स, जैसा कि आप जानते हैं कि 20 नवंबर को आलमी Children डे मनाया जाता है पूरी दुनिया में। All Sindh Private School and College Association ने भी पिछले साल की तरह इस साल भी Children डे मनाने का प्रोग्राम बनाया है और उसके साथ साथ तमाम स्कूलों में, प्राइवेट स्कूलों में बच्चों के को साथ मिलाकर थीम बेस्ड Children वीक मनाने का प्रोग्राम बनाया है। ये प्रोग्राम क्या है, इसको कैसे सेलिब्रेट करना है और इसकी थीम क्या है, ये वीडियो इस मकसद के लिए मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। तो सबसे पहले समझ लीजिए कि बुनियादी तौर पर ये पाँच दिन हम बच्चों को मसरूफ़ रखेंगे। डे वन में कुछ और थीम की बुनियाद पर बच्चों के लिए कुछ एक्टिविटीज़ हैं। डे टू में थीम की बेसिस के ऊपर कुछ और एक्टिविटीज़ हैं, इसी तरह से अगली चीज़ों में। तो देखते हैं डे वन के थीम क्या है। डे वन की जो थीम है वो no no and no, drugs, harassment and corporal punishment. Day one में हम अपने बच्चों को इस टॉपिक के ऊपर मालूमात भी फ़राहम करेंगे, एक्टिविटीज़ भी कराएंगे और उन उनको Children डे का पार्ट बनाएंगे। इसी तरीके से जो दूसरा दिन होगा उसमें rights and responsibilities of children और स्टूडेंट्स, इसके बारे में हम उनको मालूमात फ़राहम करेंगे और उनको मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ के ज़रिए से उन्हें हम इस दिन की अहमियत को या इस टॉपिक की अहमियत को समझाने की कोशिश करेंगे। तीसरा जो दिन है वो सिटीज़नशिप एंड इन्वायरमेंट के लिए मखसूस है। इस मौजू पर हम बच्चों को मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ और नॉलेज प्रोवाइड करेंगे। चौथे दिन self improvement through mind science, ये एक मौजू होगा जिसको लेकर हम बच्चों की मालूमात में भी इजाफ़ा करेंगे और मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग उनको हम देंगे। और पांचवा जो दिन है वो है acquisition of science and technology. अब ये कैसे होगा हर रोज़ और इनकी इंफॉर्मेशन मज़ीद आपको कैसे मिलेगी? आ, हर दिन के लिए आ, एक वीडियो यहाँ से जारी होगी जिसमें उस वीडियो, उस दिन की थीम की आ, सारी इंफॉर्मेशन, सारी नॉलेज, सवालात, बच्चों से आपको क्या डिस्कशन करना है, उनसे क्या सवालात पूछने हैं, उनको किस किस्म की एक्टिविटीज़ करानी है, हर दिन की एक अलग वीडियो मैं इसी चैनल के ऊपर पोस्ट करूँगा जो आपके असातिज़ा देख कर उससे वो बेसिक आइडिया उनको मिल जाएगा, जिसके ज़रिए से वो अपने बच्चों को उस दिन मशगूल रख सकते हैं। ये आइडिया है कि बजाय ऐसा भी हो सकता है कि आप मखसूस टाइम कर लीजिए, एक पूरे दिन पूरे स्कूल का एक ही मखसूस टाइम हो। मिसाल के तौर पर हाफ़ टाइम के फ़ौरन बाद से लेके एक घंटा तक या छुट्टी से पहले एक घंटा या हाफ़ टाइम से पहले एक घंटा हम मखसूस कर दें पूरे स्कूल के लिए और हर टीचर अपनी क्लास में अपने बच्चों के लेवल के लिहाज से उस थीम को जारी करे, उस थीम से मुतल्लिक़ा नॉलेज को प्रोवाइड करे। इस एक घंटे को किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना है, इसको भी हम एक आइडिया के तौर पर आपके सामने रखते हैं। तो डेली आवर ऑफ एक्टिविटी को अगर हम अंडरस्टैंड करें तो जैसे यहाँ पर एक मिसाल के तौर पर एक चार्ट आपको दिया गया है, जिसमें दस बजकर पंद्रह मिनट से लेके ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक के एक पूरे घंटे को मुख्तलिफ़ शेड्यूल्स में तोड़ा गया है। आइस ब्रेकिंग जो है वो पाँच मिनट की हो, यानी आप मौजू और बच्चों के साथ थोड़ा सा उनको अपने साथ मिलाने के लिए और उनकी हेजिटेशन को खोलने के लिए आप पाँच मिनट लें। उसके बाद आप अपने थीम की अनाउंसमेंट करें, यानी उस दिन की जो थीम है उसे पाँच मिनट में बच्चों के सामने डिफ़ाइन करें ताकि बच्चे समझ जाएं कि आज उन्हें किस मौजू पर बातचीत करनी है और किस मौजू को उन्हें सुनना है। उसके बाद पैनल डिस्कशन में तीन सवालात होंगे हर रोज़। तीन बुनियादी सवालात के गिर्द हम 20 मिनट तक बच्चों के साथ मुख्तलिफ़ किस्म की डिस्कशन, उनकी आरा, ख़ुद अपनी आरा, आ, हमारे क्या आइडियाज़ हैं, हमारी क्या नॉलेज है और ख़ुद वो क्या इस बारे में सोचते हैं, ये 20 मिनट तक हम इन तीन सवालों के अंदर रहते हुए हम बच्चों के साथ बातचीत करेंगे। उसके बाद अगला जो है वो 10 मिनट हम मखसूस कर सकते हैं क्वेश्चन आंसर सेशन पर, जिसमें हम 10 सवालात बच्चों से करें या बच्चों को मौका दें कि वो आपसे सवाल करें पाँच और आप उनके जवाब दें। और फिर अगले पंद्रह मिनट जो है वो हर थीम के अंदर दस मखसूस सवालात बनाए गए हैं और वो दस मखसूस सवालात को अगर एक एक करके हम पूछें तो पंद्रह मिनट की ये डिस्कशन रखी जा सकती है। और आखिरी के पाँच मिनट हम तीन वादे, यानी हर थीम दरअसल तीन वादों या उसका जो निचोड़ है, समरी है, वो तीन वादों की शक्ल में तरतीब दे दी गई है।
ताकि बच्चे जो है वो आ, उसको अब उसमें अपनी इन्वॉल्वमेंट के लिए वो ख़ुद से अपने तौर पर अहद करें कि वो आज की थीम से मुतालिक क्या बात सीख गए हैं। इसके लिए तीन वादे जो है वो रखे गए हैं। तो इस तरह से ये एक घंटा हम बच्चों को टाइम ब्रेक करके अपनी सारी चीज़ें उनको पढ़ा सकते हैं। इस तरह हम पाँच दिन चिल्ड्रन वीक मनाकर बच्चों की ज़हनी और उनकी इल्मी सलाहियतों में इजाफ़ा कर सकते हैं और पूरी दुनिया के बच्चों के साथ अपना रोल भी प्ले कर सकते हैं। मेरी जो अगली वीडियोस होंगी उसमें हर दिन की अलग अलग थीम पर पूरी तफसील के साथ बातचीत होगी। ये वीडियोस तमाम टीचर्स को दिखा दी जाएँ ताकि वो इस थीम की मुताबिक, उसमें जो नॉलेज दी गई है उसके मुताबिक क्लासरूम के अंदर उसको परफॉर्म कर सकें। शुक्रिया।